हेलो दोस्तों, आप अगर SBI का कस्टमर है और SBI का mobile banking app Yono Lite SBI use करते हैं और आप पिछले पाँच दस साल पुराना स्टेटमेंट भी आप Yono Lite SBI में download करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में आखिरी तक, हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणव और स्वागत है आपको digi work life YouTube channel में। दोस्तों, पहले हम Yono Lite SBI open कर लेंगे और पिछले पाँच दस साल पुराना जो स्टेटमेंट है कैसे download कर सकते हैं उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे।
दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हम अपना mobile के स्क्रीन पे आ गया है और यहाँ पे Yono Lite SBI जो mobile app है वो ओपन कर लेंगे। ये ओपन करने के बाद आपको login होना होगा, इजी पिन, फिंगरप्रिंट या तो user Id password डाल के यहाँ पे login हो लीजिए। मैं यहाँ पे इजी पिन डाल के login हो लेता हूँ। अभी आप देख सकते हैं हम अपना अकाउंट में login हो चुका हूँ। हमारे को करना है पुराना statement download, इसलिए My accounts में जाएंगे। My accounts में आपको एक ऑप्शन मिलेगा view oblique download statement, तो इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे account number select करने के लिए बोल दिया गया है, तो आप अपना saving bank account select कर लीजिए। यहाँ पे account number select करने के बाद आपको यहाँ पे एक डेट रेंज सिलेक्ट करना बोला जा रहा है, कौन सा डेट से लेके कौन सा डेट तक आपको statement चाहिए। यहाँ पे डेट रेंज सिलेक्ट करने के टाइम आप ये बात ध्यान दीजिए कि आप एक साल से ज़्यादा डेट रेंज यहाँ पे सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे दो ही चीज़ आ सकते हैं, या तो 150 ट्रांजेक्शन आएगा एक बार में, या तो बारह महीने का ट्रांजेक्शन आएगा। चलिए हम पुराना statement यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। मेरा ये अकाउंट जो है ना 2006 में खोला हुआ था, तो 2006 का जून महीने में खोला हुआ था, तो मैं 2006 का एक जून में स्टार्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे 2006 का ही फिर जाएंगे 2007 में, तो 2007 में मान लीजिए जनवरी फरवरी तक मुझे चाहिए, 2007 में आज फरवरी मार्च तक कर देता हूँ, मार्च 31 कर दिया। तो इस डेट रेंज पे मेरे को statement चाहिए। अब हम क्लिक करेंगे view के ऊपर। अच्छा, यहाँ पे ये बता रहा है date range for account statement can not exceed twelve month, मतलब बारह महीने से ज़्यादा हो गया, तो एक महीना मैं कम कर देता हूँ यहाँ पे। चलिए अब दोनों डेट रेंज हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया हूँ, फिर view बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे view बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं 2006 का जून महीने से लेके फरवरी महीना तक जितना भी statement है, जितना भी ट्रांजेक्शन है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपको अगर ये download करना है तो download बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। जैसे ये download बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे, PDF downloaded successfully, तो view the PDF please use the eleven digit account number as password without starting zero. तो ग्यारह डिजिट जो account number है उससे आपका जो account statement वो ओपन होगा। तो हम अभी इसको करते हैं ओपन। तो अभी हम जाएंगे अपना download सेक्शन में, अपना mobile में download सेक्शन जाते हैं, तो download में मिल जाएगा हमारे को।
देखिए ये account statement यही होगा, इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए आपको password मांगा जाएगा, जो आपका account number है वो password यहाँ पे डाल दीजिए। मेरा account number मैं डाल देता हूँ। account number डालने के बाद ओके के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। देखिए जो account statement है वो यहाँ पे download हो चुका है। दोस्तों इसी तरीके से आप SBI account का पुराना पुराना से पुराना statement अपना mobile पे ही download कर सकते हैं।
उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए होंगे। कैसे आप Yono Lite SBI इस्तेमाल करके पिछले 5-10 साल पुराना statement download कर सकते हैं उसके बारे में पता चल गया होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को कीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों इजाजत दीजिए, नमस्कार।